अपनी तारीफ़ें सुनना किसको अच्छा नहीं लगता? अपनी तारीफ़ें सुनना सबको अच्छा लगता है, बुराई किसी को अच्छी नहीं लगती। तो आज की इस वीडियो में मैं तुला राशि की महिलाओं या तुला राशि की लड़कियों की अच्छाइयों के बारे में बताऊंगी और शायद कुछ ऐसा भी बताऊं जो शायद आपको भी ना पता हो। तो आज की ये वीडियो होने वाली है तुला राशि की लड़कियों, तुला राशि की महिलाओं के सिर्फ गुणों के बारे में। तो जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारी आज की इस वीडियो में जो है बेहद खास कुंभ राशि की महिलाओं के लिए। अगर आप अपने अवगुण भी जानना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और हाँ, वीडियो के लास्ट में अगर आपको वीडियो पसंद आए, आपको मेरी बातें अच्छी लगें तो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना। तो चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ, क्योंकि यहाँ आपको मिलती है अपनी राशि से जुड़ी हुई हर एक जानकारी समय पर और समय से पहले। तो मैं बात कर रही हूँ तुला राशि की, तुला राशि की महिलाओं के बारे में, या लड़कियां भी आप कह सकते हो। तो तुला राशि के सबसे पहले आपको ये जानने की ज़रूरत है कि आपकी राशि के स्वामी कौन होते हैं। तो देखिए, आपकी राशि के स्वामी वो हैं जो महिलाओं की पहली पसंद होती है, यानी कि शुक्रदेव हैं। अब शुक्रदेव क्यों पहली पसंद? क्योंकि ये लग्जरी चीज़ों के कारक ग्रह हैं, ये कला प्रेमी हैं, सुंदरता के कारक हैं, ये उन सभी चीज़ों के कारक ग्रह हैं जो महिलाएं अधिकतर पसंद करती हैं। तो चलिए अब हम विस्तार से जानते हैं क्या हैं आपकी अच्छाइयाँ, क्या हैं आप में ऐसे गुण जिनकी वजह से इन महिलाओं का वर्णन करने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो अब तुला राशि की महिलाओं को अगर आप देखें, आपके आसपास हैं, आपके परिवार में हैं, या फिर आप खुद तुला राशि की हैं, किसी के बारे में भी आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये बातें कितनी सटीक हैं और कितनी ज़्यादा मिलती हैं उन स्त्रियों से, उन लड़कियों से। सबसे पहली चीज़ है कि तुला राशि की जो महिलाएं आप देखेंगे ना, बड़ी खुशमिजाज दिखाई देंगी, बड़े दिल वाली, खुशमिजाज, यानी खुशी ऐसी कि उससे जब आप मिलेंगे तो आपको लगेगा कि नहीं, ये सिर्फ मेरी बातें सुनना इनको पसंद है या ये ये मेरे बारे में ही ज़्यादा ख्याल रखती हैं। इस तरह के व्यक्तित्व की ये महिलाएं पाई जाती हैं। इन लोगों को आप, ऐसी भी चीज़ें हैं कि इन लोगों से आ, आ, आप अपनी बातें बहुत आसानी से मनवा सकते हैं, क्योंकि मित्रता की बात हो या फिर रिश्ते की बात हो, अगर कोई इन राशि वाले महिलाओं का मित्र है या फिर कोई रिश्ता है आपका उनसे, तो ये उसके ऊपर पूर्ण रूप से न्यौछावर रहती हैं। यानी आपने कहा ये चीज़ चाहिए तो बिल्कुल चाहिए, ये मदद चाहिए तो बिल्कुल चाहिए, यानी ये सब चीज़ें करने को तैयार हैं। लेकिन अगर इनको थोड़ा गुस्सा आए तब ये आपको छोड़ेंगी भी नहीं।
ऐसी इनकी एक क्वालिटी होती है। जब तक ये आपके ऊपर फिदा हैं तब तक ये फिदा हैं। ये मैं पुरुषों की फिदा की बात नहीं कर रही हूँ, ये मैं हर रिश्ते की बात कर रही हूँ। तो ये किसी के साथ भेदभाव नहीं रखती और सबके ऊपर अपना प्रेम बरसाती हैं। और एक चीज़ बहुत अच्छी है, अगर आप तुला राशि का चिन्ह देखो तो वो होता है तराजू का चिन्ह, यानी कि बराबर न्याय रखना, बराबर चीज़ों को देखना, हर एक को अपना बना के रखना और खुशमिजाज रहना, हंसना, कूदना, खेलना और सभी को छेड़ कर चलना, खुशमिजाज रहना, ये इनकी बहुत बड़ी क्वालिटी होती है। ये लोगों को बड़ी ही आसानी से अपनी तरफ आकर्षित कर सकती हैं, क्योंकि इनका व्यक्तित्व ही ऐसा है, क्योंकि सबसे प्रेम से बोलना इनको बहुत पसंद है और सबकी बातों को मानना भी इनको बहुत पसंद है। ये न्याय पक्ष, न्याय के लिए एक बहुत ज़्यादा सक्रिय कही जा सकती हैं। गुणवत्ता इनके अंदर कूट कूट कर भरी है, सुंदरता इनके अंदर भरी है। सुंदरता सिर्फ बाहरी नहीं, अंदरूनी भी आप कह सकते हैं, अंदरूनी, क्योंकि शुक्र इनका शासन है। इन्हें ऐसी चीज़ें बहुत पसंद हैं, विलासिता की चीज़ें, लग्जरी चीज़ें हो गई, शॉपिंग वगैरह करना हो गया, शॉपिंग करना इनको बहुत पसंद है, नई नई चीज़ें इनको खरीदना पसंद है, यानी सुंदरता पर पैसा खर्च करना इनको पसंद है। आप ज्वेलरी ले लो, उनको खरीदना इनको बहुत पसंद है, कपड़े खरीदना बहुत इनको पसंद है, क्योंकि ये शुक्र की राशि है। तो ये इस राशि की लड़कियां हो या महिला हो, उनको आप देखेंगे तो ये चीज़ें उनके अंदर दिखाई देंगी। और इनके पास एक गजब का आकर्षण होता है, चमक होती है, जो दूसरों को बहुत अधिक आकर्षित लगता है। इसीलिए ये अपने व्यवहार से आसानी से दूसरों को प्रभावित कर लेती हैं। और हाँ, बुद्धिमान भी होती हैं, ऐसा नहीं है बुद्धिमान नहीं है, बुद्धिमान भी हैं, बहुत सक्रिय दिमाग होता है इनका। बहुत सी चीज़ों को ये तार्किक तरीके से सोचती हैं कि क्या कार्य करके आप लोगों को अपने तरीके से आप कह सकते हो नचा सकते हो या अपने तरीके से उनसे अपनी बात निकलवा सकते हो। ये इनमें गुण बहुत अच्छा सा देखने को मिलता है। और समझदारी से अगर आप इनसे कोई बहस करे तो ये अपना पक्ष बड़ी आसानी से रखते हैं, बातचीत करने में सक्षम होते हैं और मजाकिया अंदाज में ये उन चीज़ों को संभाल भी लेते हैं। यानी जब इनका मजाकिया स्वभाव तो है ही, और उसी चीज़ के बलबूते अपना पूरे जीवन में हर एक चीज़ को मैनेज भी कर पाते हैं। अब जो इनकी भावनाएं हैं ना, ये उनको छुपाने में बड़ी कठिनाई इनको होती है। अब मैं एक चीज़ और कहूँगी कि आपके आसपास के लोग इनको चैट बॉक्स भी कह सकते हैं, क्योंकि ये हमेशा वही बोलते हैं जो आप चाहते हैं। यानी अगर आपको जो आपको सुनना पसंद है ना, ये तुला राशि के जातक वही बातों का प्रयोग करेंगे, उन्हीं चीज़ों को बोलेंगे जो आपको पसंद है। यानी आपको लगेगा कि ये आपके लिए कितना वफादार है, वफादार है या फिर ये आपको कितना प्रेम करती हैं। तो इनको आप चैट बॉक्स कह सकते हैं कि जो आप सुनना चाहते हैं वही आपसे बोलेंगे। पार्टियां इनको पसंद है, लोगों से घिरे रहना इनको पसंद है, सकारात्मक ये हैं ही, आशावादी भी ये हैं और अपने सर्कल में ये बहुत पॉपुलर भी होंगी, लोकप्रिय होंगी अपने सर्कल में।
इतनी ज़्यादा प्रभावशाली व्यक्तित्व वाली इस राशि के आप लेडीज़ को बोल सकते हैं। अब कुछ चीज़ें हैं जहां ये बड़े अच्छे से रहती हैं, जैसे वो जो इनकी बड़ी पसंदीदा चीज़ें होती हैं, जैसे इनको सुंदर दिखना पसंद है, वैसे तो सभी को पसंद है लेकिन इनमें ये गुण ज़्यादा पाया जाता है। सजावट करना, अपने साथ में अपने घर को रिनोवेट कराना, और अगर बात की जाए कि इस राशि की जो लेडीज़ हैं उनको उनका जो करियर है वो कैसा रहता है, तो देखिए करियर के मामले में अगर देखा जाए तो बहुत कामकाजी होंगी, सहयोगी होंगी और एक बहुत अच्छी लीडर भी रहती रह सकते हैं, क्योंकि सबको मनाना इनको आता है, सबको खुश करना इनको आता है, तो काम को बड़े अच्छे तरीके से लेकर चलेंगी। बहुत फिट हैं, नौकरी करने वाली अधिकतर इस राशि की महिलाएं पाई जाती हैं और साथ में व्यापार भी अच्छा करती हैं और व्यापार के मामले में ये ऐसी चीज़ों की तरफ ज़्यादा रहती हैं जैसे जो शुक्र से जुड़ी हुई चीज़ें हैं, उनकी तरफ ये ज़्यादा व्यवसाय करने की तरफ रहती हैं। अब इस राशि की अगर मैं वित्तीय स्थिति की बात करूं तो देखिए ये जो महिलाएं हैं ना, बहुत खर्चा करने वाली मिलेंगी आपको, क्योंकि खरीदारी बहुत करती हैं, शानदार वस्तुएं खरीदना इनको पसंद है, लेकिन साथ में पैसे भी बचाती हैं। ऐसा नहीं सारा पैसा उड़ा दिया, पैसे भी बचाती हैं। साथ में यात्राएं बहुत रहती हैं इनके जीवन में, यात्राएं बहुत करती हैं, पैसों की कमी नहीं होती, जीवन आराम से गुजरता है। और इस राशि के जो महिलाएं हैं अपने पैरों पर खुद से खड़ा होना चाहती हैं। अगर ये अपने जीवन में कुछ कर नहीं पाती हैं तो पूरे जीवन इनको मन में ये ज़रूर इच्छा होती है कि काश ये भी कुछ कर पाती, या फिर इनके पास भी कुछ करने का एक तरीका होता, या फिर कुछ करने की इनके अंदर उस टाइम पे हिम्मत होती। तो ऐसी चीज़ें इनके मन में हमेशा चलती रहती हैं। तो बुद्धिमान राशि है, मधुर राशि है, आकर्षक है, मनोरम है, मिलनसार है, ये खास बात है। और एक चीज़ बहुत अच्छी है तुला राशि के महिलाओं में, वो मैं आपको बताना भूल गई, बहुत अच्छी श्रोता होती हैं। और देखिए जो व्यक्ति बहुत अच्छा श्रोता होगा ना, वो सभी का प्रिय होगा, क्योंकि हर व्यक्ति उससे जाकर अपनी बातें बताना चाहेगा, हर व्यक्ति उससे जाकर अपनी बातें शेयर करना चाहेगा। बहुत अच्छी श्रोता हैं और इसी की वजह से इनको इतनी तवज्जो भी मिलती है और ये अपने जीवन में बहुत अच्छे अवसर भी प्राप्त करती हैं। तो ये थी कुछ ऐसी विशेषताएं जो आपको सुनकर कैसा लगा है, जिन्हें आपको सुनकर कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर अवगुण भी जानना चाहते हैं तो भी कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को लाइक भी करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करके जाएं।